नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। नवरात्रि में माँ को भूल कर ना चढाएं ये तीन चीज़ें, घर में आ जाती है कंगाली, माँ लक्ष्मी छोड़ देती हैं साथ। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि का पावन पर्व इस बार 2 अप्रैल दिन शनिवार को शुरू हो रहा है। शनिवार के दिन नवरात्रि शुरू होने से इस बार माता घोड़े पर सवार होकर धरती पर आएंगी। नवरात्रि में 9 दिन आदिशक्ति माँ दुर्गा को समर्पित होते हैं। नवरात्रि के 9 दिन माता रानी के अलग-अलग स्वरूपों का पूजन किया जाता है। नवरात्रि के 9 दिनों में माता रानी को अलग-अलग स्वरूप के हिसाब से अलग-अलग पुष्प, अलग-अलग भोग अर्पित किए जाते हैं। देवी भागवत पुराण के अनुसार नवरात्रि के पावन पर्व पर माता रानी अपने भक्तों के घर में विराजमान रहती हैं। ऐसे में हम सभी कोशिश करते हैं कि माता रानी को प्रसन्न कर उनकी कृपा प्राप्त कर सकें। माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए भक्त नवरात्रि के 9 दिनों में कलश स्थापना करते हैं, माता रानी की चौकी की स्थापना करते हैं, अखंड ज्योति जलाते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं, व्रत और पूजन करते हैं। सभी भक्त माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए अलग-अलग उपाय करते हैं। माता रानी को प्रसन्न करने के लिए अलग-अलग वस्तुएं अर्पित करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें नवरात्रि के दौरान भूलकर भी माता रानी को अर्पित नहीं करनी चाहिए। अगर इन वस्तुओं को आप गलती से भी माता रानी को अर्पित करेंगे तो आपको व्रत और पूजन का पूर्ण फल नहीं प्राप्त होगा। इसलिए माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको यह जानना अति आवश्यक है कि कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो माता रानी के पूजन में भूलकर भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, इन वस्तुओं को जानने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के बीच इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दें। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें माता रानी को भूलकर भी अर्पित नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, सबसे पहली वस्तु है नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को समृद्धि, धन और शुभता और मान सम्मान का सूचक माना जाता है। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। नारियल को सुख समृद्धि में वृद्धि करने वाला भी कहा जाता है। नारियल का हर मांगलिक कार्य में विशेष महत्व होता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माता रानी के कई मंत्रों में नारियल से बलि भी दी जाती है और माता रानी के पूजन में नारियल का इस्तेमाल हम सभी करते हैं। खासकर कलश की स्थापना, घट की स्थापना नारियल रखकर ही किया जाता है। माता रानी के पूजन में हम नारियल का इस्तेमाल करते समय कुछ गलतियां कर बैठते हैं। दोस्तों, नारियल एक यानी कि एक नारियल का एक यानी कि पानी वाला आता है जो हरा रंग का रहता है, जिसमें अंदर पानी जिसको पीते हैं लोग, जिसे नारियल पानी कहा जाता है। एक होता है सूखा नारियल और एक होता है जटा वाला नारियल।
जिसके अंदर पानी नहीं होता, और एक होता है यानी कि नारियल का गोला, पानी वाला भी होता है जिसमें पानी भी रहती है और नारियल भी रहता है, उसमें जटाई भी होती है। और एक नारियल होता है जो बिल्कुल सूख जाता है, जिसमें जटाई भी नहीं होती है, जिसे हम गोला कहते हैं। इसलिए यह जानना आवश्यक है कि माता रानी के पूजन में किस तरह के नारियल का इस्तेमाल करें और कैसे इस्तेमाल करें और कौन सा इस्तेमाल ना करें। माता रानी के पूजन में सदैव पानी वाला जटा वाला नारियल ही इस्तेमाल करें और नारियल पूर्ण होना चाहिए, यानी कि नारियल चटका हुआ या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि पूर्ण नारियल ही पवित्रता का प्रतीक होता है। पूर्ण नारियल ही सुख समृद्धि का प्रतीक होता है। पूर्ण नारियल को ही श्रीफल यानी कि माँ लक्ष्मी जी का फल कहा जाता है। नारियल में माता रानी के कलश घट की स्थापना करते समय भी सदैव साबुत जाटा वाला ही नारियल का कलश पर स्थापित करना चाहिए। साथ ही यह ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी की जब आप कलश की स्थापना करते हैं तो नारियल को सदैव कलश के ऊपर लिटाकर रखें। माता रानी के घट की स्थापना करते समय कभी भी नारियल को खड़ा करके नहीं रखा जाता। नारियल को सदैव लिटा कर रखें और रखना चाहिए। साथ ही साथ लिटाते समय भी आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नारियल का जो मोटा हिस्सा है वो अपनी तरफ होनी चाहिए और जो पॉइंटेड हिस्सा है वह दूसरी तरफ होनी चाहिए। साथ ही इस नारियल को स्थापित करने से पहले आप नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर उस पर मौली धागा को तीन बार लपेटें और लाल चुनरी ओढ़ाकर ही नारियल को घट के ऊपर स्थापित करें। शास्त्रों के अनुसार कलश के ऊपर जब सही तरीके से नारियल रखा जाता है, सही प्रकार का नारियल रखा जाता है, तभी व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त होता है। फिर दूसरी वस्तु है लौंग। जी हाँ दोस्तों, लौंग का हम सभी माता रानी के पूजन में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लौंग को इस्तेमाल करते समय एक बहुत ही बड़ी गलती कर बैठते हैं। हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी को सदैव फूल वाली लौंग ही अर्पित करें, बिना फूल वाली लौंग भूलकर भी ना चढ़ाएं। माता के पूजन में सदैव फूल वाली लौंग का ही इस्तेमाल करें। जिस लौंग के ऊपर फूल नहीं हो या फिर जिस लौंग के पीछे एक्स्ट्रा लकड़ी की यानी डंडी लगी हो, उसका आप माता रानी के पूजन में भूलकर भी इस्तेमाल ना करें। फूल वाली लौंग को ही पूर्ण माना जाता है और माता रानी के पूजन में कोई भी अपूर्ण वस्तु, कोई भी खराब वस्तु इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। इसलिए माता रानी के पूजन में सदैव फूल वाली लौंग का ही इस्तेमाल करें। नवरात्रि के दिनों में अगर आप माता रानी को अलग-अलग हिसाब से भोग नहीं लगा सकते तो एक पान का पत्ता, दो साबुत फूल वाली लौंग माता रानी को अर्पित अवश्य करें। तीसरी चीज है तुलसी के पत्ते। दोस्तों, माता रानी को कभी भी तुलसी के पत्ते अर्पित नहीं करने चाहिए, चाहे जान चली जाए, लेकिन नवरात्रि के दिनों में भूल कर भी आप यानी कि आप ये अर्पित ना करें। माता के पूजन में इस्तेमाल ना करें, तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल भूल कर भी ना करें, वर्जित माना जाता है। तुलसी पत्र के अलावा आप चाहे जान चली जाए, लेकिन आप नवरात्रि के दिनों में आंवले का भी इस्तेमाल माता रानी को अर्पित नहीं करनी चाहिए। और खासकर दूर्बा, अगली वस्तु है दूर्बा। माता रानी को आप दूर्बा भी अर्पित नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दूर्बा गणेश भगवान का प्रतीक माना जाता है, समर्पित होता है, इसलिए भूलकर भी आप दूर्बा का भी इस्तेमाल ना करें। माता रानी को नवरात्रि के दिनों में भूल कर भी आप ये चीज़ें ना चढ़ाएं, नहीं तो घर में आ जाती है कंगाली। माता लक्ष्मी जी छोड़ देती हैं साथ और आपके घर से माता लक्ष्मी जी कोसों दूर चली जाती हैं। माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में नहीं बरसती है। तो अगर आप चाहते कि माता लक्ष्मी की कृपा बरसे, माँ दुर्गा आप पर प्रसन्न हो, तो भूल कर भी ये चीज़ें बिल्कुल भी आप माता माता रानी को आप नवरात्रि के दिनों में भूल कर भी ना चढ़ाएं। जैसे कि आप नारियल, जो पीने वाला हरा वाला नारियल होता है, उसको बिल्कुल भी आप ना चढ़ाएं। और आप टूटी फूटी लौंग भूलकर भी ना चढ़ाएं, चाहे जान चली जाए, लेकिन आपको किसी कीमत पर भी ये चीज़ें नहीं चढ़ानी है, दूर्बा नहीं चढ़ानी है। साथ ही साथ आपको यानी कि तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ानी है। सुख समृद्धि पाने के लिए सदैव माता रानी को नवरात्रि के दिनों में पूजन अर्चना करें, सात्विक मन रखें, मांस मदिरा का सेवन ना करें और इस दिन पूरे हो सके तो नौ दिन व्रत का पालन भी करें। और अगर आपको जैसे कि जिस हिसाब से आप रख सकें, चाहे आप व्रत निर्जला रखें या फिर आप चाहें तो पानी पीकर या फिर फल खाकर भी आप यानी कि व्रत रख सकते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में अगर आप इन चीज़ों को नहीं चढ़ाएंगे तो माता लक्ष्मी जी कृपा सदैव बरसेगी और माता दुर्गा की कृपा आपके घर में सदैव बनी रहेगी। तो दोस्तों, नवरात्रि के दिनों में माता को भूल कर भी ये चीज़ें ना चढ़ाएं, चाहे जान चली जाए। अगर ये चीज़ें चढ़ाएंगे तो घर में आ जाएगी कंगाली, माता लक्ष्मी जी छोड़ देंगे साथ। तो माता लक्ष्मी जी का साथ ना छूटे और माता रानी की कृपा बरसे, तो इसके लिए आप इन चीज़ों को बिल्कुल भी भूल कर ना चढ़ाएं। तो दोस्तों, अगर वीडियो खास पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, साथ ही कमेंट में लिखेगा जय माता रानी, जय माँ लक्ष्मी। साथ ही एक लाइक तो बनता है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माता रानी।